Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में ऑनलाइन फॉर्म फिल करके आपको हम बताने जा रहे हैं UP GDS online form 2021 vacancies का। देखिए, यूपी पोस्ट की तरफ से बम्पर वैकेंसीज निकाली गई है चार हज़ार दो सौ चौंसठ पोस्ट पर, जिसे कि ऑल इंडिया के candidate only tenth pass candidate इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। साइकिल थ्री की वैकेंसीज है, तो जो भी कैंडिडेट टेंथ पास हो चुके हैं, यहाँ पर बिना एग्जाम का सिलेक्शन होता है मार्क्स बेसिस पे, तो ज़रूर अप्लाई करें, आप टेंथ पास हो चुके हैं तो। इसकी डिटेल Notification आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, उसे डाउनलोड करके आप रीड अप कर लीजिएगा। चलिए आज की वीडियो में ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करनी है, आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस खुद से घर बैठे मोबाइल से पीसी से फॉर्म फिल कर सकते हैं। मैं step by step process totally discuss करूंगा। तो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलती रहे। साइट पे आपको आ जाना है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और लिंक ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन सेक्शन पे क्लिक करना है, क्योंकि आप न्यू कैंडिडेट हैं, आपने कभी भी रजिस्ट्रेशन नहीं किया, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा यहाँ पर। तो रजिस्ट्रेशन सेक्शन पे क्लिक करें एंड यहाँ पे सबसे पहले अपना नाम फिल करें, जो भी आपका नाम है टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग। उसके बाद यहाँ पे अपना फादर का नेम फिल करें, then यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करें। उसके बाद जो भी आपका आधार नंबर होगा उसे फिल करना है। आपका जो भी ईमेल आईडी है, ईमेल आईडी फिल करें, अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करें। यहाँ पे सिलेक्शन का ऑप्शन मिल जाएगा, सबसे पहले देख सकते हैं आप ईयर सेलेक्ट करें अपना, जो कि सारी ऑप्शन में आपको दिखाई देगी। कुछ भी दिक्कत हो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Then यहाँ से अपना मंथ सेलेक्ट करें कि आपकी मंथ क्या है, उसके बाद यहाँ पे डे सेलेक्ट करें तो आपका डेट ऑफ बर्थ सेलेक्टेड मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करें, आप मेल फीमेल किससे अप्लाई कर रहे हैं। मेल से अप्लाई करेंगे तो हंड्रेड रुपी आपको एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे कम्युनिटी अपना सेलेक्ट करें, आपकी S T S C O B C क्या है। Then यहाँ पे अगर आप ई डब्ल्यू एस सेक्शन है तो ये सब आपको क्लिक करना होगा, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ दीजिएगा। Certificate valid for up to, तो ये डब्ल्यू एस को ही करना होगा। नेक्स्ट यहाँ पे बताया जा रहा है अगर आप पी डब्ल्यू डी यानी विकलांग कैंडिडेट हैं तो यस करेंगे, और नहीं है तो यहाँ पे नो करेंगे। Then यहाँ पे बताया जा रहा है क्या सर्कल विद टेंथ क्लास पास, यानी कि टेंथ क्लास जो है आपने किस सर्कल से पास किया है। तो होपफुली मैं झारखंड से हूँ, आप जहाँ पर से हो जैसे वेस्ट बंगाल से, तो यहाँ पर अपना वेस्ट बंगाल आपको देख के यहाँ पर जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद बताया जा रहा है year of passing tenth class, यानी कि टेंथ क्लास आप कौन से ईयर में पास किए हैं, ये भी ऑप्शन में आपको दिखाई देगी सारी ऑप्शन। उसके बाद यहाँ पे बताया जा रहा है have you ride ये बाईसाइकिल, यानी कि आप क्या आ, साइकिल चलाना आता है, तो यहाँ पर ऐसे ही करना है। वेदर एम्प्लॉयड या कहीं पर एम्प्लॉयड है तो यस कर सकते हैं, नहीं है तो यहाँ पे नो करना है। यस करेंगे तो यहाँ पे एनओसी अवेलेबल चाहिए, इसलिए इसमें भी यस करना होगा। उसके बाद एक कैप्चा कोड आपको दिखा, यहाँ पर इस कैप्चा कोड को एज it is enter करें, देन प्रीव्यू सेक्शन पे क्लिक करें। तो जैसे यहाँ पे प्रीव्यू सेक्शन पे क्लिक करेंगे आपको आ जाएगी कि आपने जो भी डेटा फिल किए हैं क्या वो सही है, टोटली सही लगे तो नीचे आना है। नीचे आने पे दो डिक्लेरेशन आपको दिखाई देगी, एज it is यहाँ पे क्लिक करके उसको टिक मार दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर चेक कर सकते हैं, ये सारी आपकी डिटेल्स रही।
नहीं तो डायरेक्टली आप इसे स्क्रीनशॉट मार के रख लीजिएगा। उसके बाद आपको वापस आना है, फ़ी पेमेंट सेक्शन पे क्लिक करना है। ये सेक्शन सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट को क्लिक करना है जो जैसे कि general OBC EWS candidate only male candidate हैं। अपना यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कीजिएगा तो आपका पेमेंट यहाँ पे दिखाई देगा कि एक सौ रुपया पेमेंट लग रहा है। मेक पेमेंट पे क्लिक करें और अपना जो भी ऑनलाइन पेमेंट होगा उसे पेमेंट आपको कर लेना है, जो कि नेट बैंकिंग, यूपीआई या फिर आप एसबीआई एटीएम के जरिए कर सकते हैं। अपना कार्ड डिटेल्स वगैरह फिल कीजिएगा, ओटीपी जाएगी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर देख कर एंटर करें, उसके बाद पेमेंट आपकी हो जाएगी। नेक्स्ट आपको अगला प्रोसेस होगा स्टेज थ्री अप्लाई ऑनलाइन। इस सेक्शन पे सभी कैंडिडेट फिल करें, महिला वगैरह जो भी फीमेल वगैरह सारे सेक्शन में यहाँ पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन करने के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर आपको एंटर करनी होगी जो आपको अभी यहाँ पर मिला है। तो जो भी रजिस्ट्रेशन होगा नंबर आपका यहाँ पे एंटर करें और अपना सर्कल चूज करें, क्योंकि सर्कल आप अभी कहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश या फिर उत्तराखंड में, दोनों जगह वैकेंसीज आ चुकी है। तो आप जिसमें भी अप्लाई करना चाहते हैं दोनों जगह, जैसे जो आप उत्तर प्रदेश में अप्लाई करना चाहते हैं तो ये सेलेक्ट करेंगे और उत्तराखंड में अप्लाई करना चाहते हैं तो उत्तराखंड सेलेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले आपको हिसाब से जिसमें भी फॉर्म फिल करना चाहते हैं कर सकते हैं। जैसे कि मैं उत्तर प्रदेश यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ, उसके बाद यहाँ पे आप सबमिट कर देना। उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजी जाएगी, ओटीपी आपको देख के यहाँ पे एंटर करना है, देन आपको नेक्स्ट करनी है। तो बिल्कुल इसी तरह से ओटीपी देख के एंटर करना है और नेक्स्ट कर दीजिएगा आप। अब आपको यहाँ पे एड्रेस फिल करनी होगी, जैसे सबसे पहले अपना हाउस, अपार्टमेंट नंबर यानी कि एड्रेस, प्रेजेंट एड्रेस फिल करें, स्ट्रीट, विलेज, आपका जो पंचायत हो गया, डिस्ट्रिक्ट हो गया, अपना एरिया का पिन कोड फिल करें। देन आपके घर का जो परमानेंट एड्रेस होगा वो बेसिकली यहाँ पे फिल करें। अगर दोनों एड्रेस सेम है तो सेम एज प्रेजेंट एड्रेस पे क्लिक करके दोनों फिल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्वालिफिकेशंस की डिटेल्स आपको दी जाएगी, जैसे कि विच क्लास टेंथ पास, क्योंकि मैं झारखंड से हूँ तो मैं झारखंड से पास किया हूँ। अब जहाँ से भी हैं, अब पास किए हैं वो एंटर करेंगे। यहाँ पे सेलेक्ट बोर्ड, अपना बोर्ड सेलेक्ट करेंगे, आप कौन से बोर्ड से पास आउट हैं, सीबीएसई, झारखंड बोर्ड, आप किसी सी बोर्ड से, आप जो भी बोर्ड से पास आउट हैं वहाँ पे मेंशन कर देना। देन क्या करना है आपको बोर्ड पास हुआ रिमार्क्स आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी है, यानी कि मार्क्स आपकी टाइप क्या है, परसेंटेज आपका जो मार्क्स है टेंथ की किस हिसाब से है, परसेंटेज में या मार्क्स में, सीजीपीए में। तो जैसे इंग्लिश में यहाँ पे बताया जाएगा हंड्रेड में आप कितना मार्क्स लाएँ, सोशल साइंस में हंड्रेड में कितना मार्क्स लाएँ, क्योंकि झारखंड में यही चलता है, आपके यहाँ पे जो भी चलता है मेंशन करें। मान लीजिए यहाँ पे हंड्रेड इंग्लिश में हंड्रेड में मेरे पास सेवेंटी एट मार्क्स आए, सोशल साइंस में मेरे पास फोर्टी नाइन है, उसके बाद यहाँ पे हंड्रेड में आपको मिल जाएगी मैथमेटिक्स में फिफ्टी है, देन आपको एटी फाइव आपको यहाँ पर मिलेगी साइंस और साइंस एंड टेक्नोलॉजी। अदर जो भी आपकी लैंग्वेज है, जैसे सेलेक्ट लैंग्वेज कोई आपको देनी होगी, जैसे दो हिंदी इंग्लिश होती है, उसके हिसाब से आपकी जो भी वो हिंदी है बी उसकी मार्क्स आपको यहाँ पे फिल करनी होगी। ध्यान रहे सारी चीज़ें टेंथ के मार्कशीट बेसिस पे फिल कीजिएगा, ये नहीं कि कुछ गलती हो गया है और उसे आराम से जो मैं बता रहा हूँ उसके हिसाब से आप फिल कर रहे हो। आपका एडिशनल सब्जेक्ट है तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं और आपने जितना भी मार्क्स एंटर लाई हो वो यहाँ पर एंटर कर दीजिएगा। सारी चीज़ें जब एंटर आपकी मार्क्स हो जाएगी तो आपको क्या करना है, नीचे सेव एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी होंगी, जैसे कि सबसे पहले आपको यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करना होगा। फ़ोटो 50 के बी से नीचे की साइज़ में होनी चाहिए और यहाँ पे सिग्नेचर भी आपका 20 के बी के नीचे साइज़ में होनी चाहिए। देन आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट टेंथ की मार्कशीट आपको पीडीएफ के रूप में अपलोड करनी होगी।
और यहाँ पर नेक्स्ट आपको मिल जाती है जेपीजी वगैरह में भी अपलोड कर सकते हो, ऐसी कोई डिस्टर्ब नहीं है। टेंथ में सप्लीमेंट्री आपने एग्जाम पास किए हैं तो सप्लीमेंट्री का देंगे, नहीं तो इसे छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट अगर आप अभी अवेलेबल है तो आप उसे यहाँ पर अपलोड कर देंगे। यहाँ पर नीचे भी जितने भी डिक्लेरेशन आपको बॉक्सेस दिखाई रहे हैं सभी बॉक्सेस में आपको टिक कर देना है, ध्यान रहे ऑल बॉक्सेस में। ये तभी कीजिएगा जब आप सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करें। कैसे करना है, सबसे पहले चूज फाइल पर क्लिक करें। फाइल पर क्लिक करके आपने जहाँ पर भी फोटो रखा उस फोटो को आपको अपलोड करना है। जैसे कि मैं ये कोई भी फोटो अपलोड कर लेता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं फोटो अपलोड हो चुका है। बिल्कुल इसी तरह से आप सिग्नेचर अपलोड कर लीजिएगा, सिग्नेचर स्कैन करके ही अपलोड कीजिएगा तो आपकी ज़्यादा होगी और बीस के बी के नीचे होना चाहिए, तो देख सकते हैं तभी आपकी अपलोड होगी। और बिल्कुल इसी तरह से आप अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लेंगे। डॉक्यूमेंट्स आपका 200 केबी के नीचे की साइज़ में होनी चाहिए। बिल्कुल इसी तरह से सभी चीज़ें अपलोड करने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू कर दीजिएगा। उसके बाद अगर आप O B C S T S C हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा, ये भी 200 केबी के साइज़ में अपलोड कीजिएगा। जहाँ पर भी आप स्कैन करके रखें, स्कैन अच्छे से कीजिएगा, 200 केबी के अंडर में उसे बनवा लीजिएगा, देन आपको यहाँ पे अपलोड कर देना। अपलोड करने के बाद यहाँ पे दो जगह फिर से आपको डिक्लेरेशन दिखाई दे रहा है, इस पर टिक करके आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है। अब आपको प्रेफरेंस चूज करनी होगी, तो ध्यान से यहाँ पर प्रेफरेंस चूज करें। आ, सबसे पहले डिवीज़न, जैसे कि आप कौन से डिवीज़न में हैं, अगर आप आ, उत्तर प्रदेश से फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आप कौन से डिवीज़न में अप्लाई करना चाहते हैं, आगरा में। ये Official notification देख लीजिएगा किसमें कितने पोस्ट है और किस पोस्ट पर है, ये तभी अप्लाई करें। आगरा चूज करना है तो यहाँ पे आगरा यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आगरा में कौन सी बीओ में अप्लाई करना चाहते हैं वो फिर यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। देन अगर दूसरा कोई डिवीजन में सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे अहमदाबाद सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि इलाहाबाद सेलेक्ट कर सकते हैं, सॉरी अहमदाबाद गुजरात में। देन आपको यहाँ पर जो बीओ पसंद आए वो आप बीओ यहाँ पे सेलेक्ट करें। देखिए पांच प्रेफरेंस चूज करने का ऑप्शन आपको दिया जा रहा है, तो पांच प्रेफरेंस ही चूज करें, उससे ज़्यादा बीस चूज कर सकते हो, लेकिन आप एक रजिस्ट्रेशन नंबर से बीस चूज कर सकते हो, तो ये ज़रा ध्यान रखें और उसके हिसाब से सारी प्रेफरेंस यहाँ पे सेलेक्ट करें। मेन मकसद आपका जो सिलेक्शन को ले जाएगा ये प्रेफरेंस ही ले जाएगी, मार्क्स तो आपका बाद में डिपेंड करता है। तो यहाँ पर अच्छे से देख कर एंटर करें। एंटर करने सारी चीज़ें जब हो जाएगी उसके बाद सेव एंड प्रिंट सेक्शन पे क्लिक कर देना। तो फाइनली आपका फॉर्म जो है वो सबमिट हो चुका है। ये रहा आपका एप्लीकेशन फॉर्म, आप इसे प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। यहाँ पर प्रिंट सेक्शन पे क्लिक कीजिएगा तो आपका फॉर्म जो है मोबाइल से फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपका पीडीएफ के रूप में सेव कर लीजिएगा, नहीं तो आप डायरेक्टली इसे पीसी के जरिए आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। पीडीएफ आप ज़रूर रखें और कम से कम अपने ड्राइव में सेव करके रखें। होपफुली गाइस आज आपने सीखा कैसे यूपी यूपी पोस्ट जीडीएस का ऑनलाइन फॉर्म फिल करनी है बिना कोई मिस्टेक पूर्वक। फिर भी कहीं पर भी डाउट लगे आप कमेंट कर सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।